Welcome back to my channel. आज की वीडियो में कंपेयर करेंगे Bajaj Pulsar NS 125 की tvs Raider 125 से और आपको बताएंगे कि आपके लिए कौन सी बाइक सबसे अच्छी है। दोनों मॉडल्स की कंपेयर उनके प्राइस, माइलेज, फीचर्स, कलर्स और अदर स्पेक्स के बेस पर करेंगे। तो बिना किसी देरी के आइए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो।
Bounce.
तो दोस्तों, सबसे पहले इन दोनों बाइक्स की सिमिलैरिटीज़ की बात कर लेते हैं। तो इन दोनों बाइक में जो सिमिलैरिटीज़ हैं वो मैं आपको बताता हूँ। डिस्प्लेसमेंट की बात की जाए तो दोनों ही 125 सीसी में अवेलेबल हैं। इंजन टाइप की बात की जाए तो दोनों ही फोर स्ट्रोक बाइक हैं। ब्रेक, अगर फ्रंट ब्रेक की बात की जाए तो दोनों के डिस्क हैं और रियर ब्रेक दोनों के ड्रम मिलेंगे। दोनों के टायर साइज़ की बात की जाए तो दोनों में 17 नंबर का टायर मिलेगा। दोनों बाइक में ट्यूबलेस टायर मिलेंगे। और सीट की बात की जाए तो दोनों में ही स्प्लिट सीट मिलेगी, दोनों में ही 5 गियर मिलेंगे। तो अब बात करते हैं दोनों बाइक के बीच में जो मेन डिफरेंस है उसका। तो सबसे पहले जो डिफरेंस आता है वो आता है माइलेज का। जहां पल्सर 125 NS का माइलेज कंपनी क्लेम करती है 64 का, वहीं tvs Raider 125 का माइलेज होगा 67। मैक्स पावर की बात करें तो pulsar 125 NS का मैक्स पावर होगा 11.99 PS, वहीं tvs Raider 125 का मैक्स पावर होगा 11.38 PS। Pulsar 125 का मैक्स टॉर्क होगा 11 NM, वहीं रेडर 125 का मैक्स टॉर्क होगा 11.2 NM। जहां पल्सर 125 एयर कूल्ड है, वहीं Raider 125 air and oil cooled है। पल्सर 125 में किक एंड सेल्फ स्टार्ट दोनों मिलेगा, जबकि tvs Raider 125 only self start मिलेगी। पल्सर 125 NS की लंबाई की बात की जाए तो वो होगी 2012 mm, चौड़ाई होगी 810 mm, ऊंचाई होगी 1078 mm और व्हील बेस होगा 1353 mm। वहीं tvs Raider 125 की लंबाई होगी 2070 mm, चौड़ाई होगी 785 mm, ऊंचाई होगी 1028 mm और व्हील बेस होगा 1326 mm। दोनों बाइक्स की फ्यूल कैपेसिटी की बात करें तो पल्सर 125 NS की फ्यूल कैपेसिटी होगी 12 लीटर की, यानी कि इसमें 12 लीटर का फ्यूल टैंक मिलेगा। वहीं tvs Raider 125 का जो फ्यूल टैंक होगा वो होगा 10 लीटर का। पल्सर 125 का हेडलाइट हेलोजन दिया गया है, वहीं रेडर 125 का LED दिया गया है। वज़न की बात करें तो पल्सर 125 का जो वज़न है वो होगा 144 केजी, वहीं tvs Raider 125 का वज़न होगा 122 केजी।
अगर दोनों के एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो पल्सर 125 NS का एक्स शोरूम प्राइस होगा एक लाख सात हज़ार रुपये अप्रोक्स, वहीं tvs Raider 125 का एक्स शोरूम प्राइस होगा छियासी हज़ार रुपये अप्रोक्स। कलर की बात करें तो दोनों ही बाइक्स चार कलर में अवेलेबल हैं, बट इनके कलर्स और कॉम्बिनेशन में डिफरेंस है। Apart of them TVS Raider 125 में कुछ एडिशनल फीचर्स दिए गए हैं, जैसे कि राइडिंग मोड ऑप्शन दिया गया है, हेलमेट रिमाइंडर दिया गया है। तो यहाँ दोनों बाइक्स के जो डिफरेंस निकलकर सामने आए हैं, ओनली प्राइस को छोड़कर बाकी फीचर्स में कोई ख़ास डिफरेंस नहीं है। अगर प्राइस की बात करें तो दोनों बाइक्स के बीच इक्कीस हज़ार अप्रोक्स का डिफरेंस आता है। ये थी वीडियो Bajaj Pulsar NS 125 और tvs Raider 125 के कंपैरिजन की। दोनों के बीच जो मेन सिमिलैरिटीज़ और डिफरेंस थे वो मैंने आपको बता दिए, तो आप अपनी सुविधा के अनुसार इनमें से चूज़ कर सकते हैं। कौन सी बाइक के फीचर्स आपको ज़्यादा अच्छे लगे कमेंट करके ज़रूर बताना। दोस्तों वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और घंटी वाले बटन को दबा कर जाना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें और ट्रैफिक रूल्स को ज़रूर फॉलो करें।